के ऐलो गाइज वेलकम टू माई चैनल स्क्या स्टडी चैनल गाइज आज मैं यह अपना इस चैप्टर को प्रॉब्लमस और ट्रेन को मैं कंप्लीट कर रहा हूं ठीक है आज कंप्लीट कर दूँगा इस वीडियो में आपको इस चैप्टर का पूरा कंप्लीट सलुशन मिल ज तो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाएगा ठीक है और अपने दोस्तों को भी यह वीडियो शेर कीजिए जो लोग आ रहे हैं सगरवाल फॉलो करते हैं ठीक है उनको बताईए कि शॉट शॉट ट्रिक्स है ठीक है तो मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूँगा बस आ कर रहा हूं ठीक है लास्ट वीडियो में 21 कोशन से किया था तो 22 कोशन क्या बोल रहा है टू ट्रेंस रणिंग इन इस सेम डिरेक्शन एट 40 किलोमेटर एंड 22 किलोमेटर कम्प्लिटी पासेज वन अनधर इन वन मिनेट ठीक है तो गाइस यह बोल रहा है इदर पे कोशन का का मतलब है कि दो ट्रेन है सेम डिरेक्शन में जा रहा है तो इनों का स्पीड देंगा लाइए 40 किलोमेटर एंट 22 किलोमेटर ऊके और बोल रहा है कि जो फर्स ट्रेन वह दूसे को एक मिनिट में क्रॉस कर रही है ठीक है टाइम दिये अब निकालना क्या है इव दे लेंद of the first train is 125 बोला है first train का जो लेंथ है वो 125 है दे लेंथ of the second train तो second train का लेंथ कितना हो सिंपल गाइस बहुत ही सिंपल है मैंने वीडियो में पहले ही बोला था अगर सेम डियरेक्शन होगा तो स्पीड माइनस होगा अगर ऑपोजी डियरेक्शन होगा तो स्पीड प्लस होगा ठीक है बस इसको टाइम वाले फॉर्मुले में पूट करना है एंसर आ जाएगा चलो करके देखते हैं तो गाइस फॉर्मुले में बस पूट कर देना है time equal to distance by speed ठीक है तो हमारा time कितना दिया था वन तो वन मिनट ठीक है तो वन मिनट है तो हम इसको 60 सेकेंड भी कर सकते हैं ठीक है ट्विंटीटू है ना यस गैस ट्विंटीटू है ठीक है इसको करने से हमारा कितना आता है कि एट्टीन ठीक है इसको मैं convert कर दे रहा हूं किसमें ओके गाइस इतना समझ में आ गया अभी क्या है इसको वन यह वन मिनट है मतलब 60 सेकेंड ठीक है अभी इसको 125 प्लस एक्स और नीचे हमारा कितना रह गया 5 ठीक है अभी गाइस इसको solve करने से हमारा answer आता है 125 माइनस कितना 300 तो कितना आ जाएगा 175 मीटर ओके ऑप्षिन में देखते 175 मीटर दिया है कि नहीं तो गाइस हमारा option में 175 दिया हुआ है ठीक है अभी नेक्स क्या बोल रहा है एक ट्रेन है जिसका स्पीड 36 किलो मीटर पर आवर क्रॉचा है इसमें क्या है पहले हमको ट्रेन का distance निकानना पड़ेगा मतलब 10 का लेंथ निकानना पड़ेगा तुर speed दे दिया है time दिया है तो दस्ट्रेंश का formula क्याताает speed into time बस निकान लो टौर करके दिखाताओं कैसे करता हूं तो experience This दिया था to speed दिया था 36 ठीक है 10 सेकेंड दिया था time okay 10 सेकेंड तो distance मेरा कितना है 100 मीटर ठीक है हमारा distance निकल गया अभी क्या बोला है कि platform में जो 55 मीटर उसको कितने मिनिट में कंव मतला क्रॉस करेगा तो time कुछ है तो time का formula लिख दो distance by speed distance कितना है 100 ठीक है अभी speed कितना था हमारा आया था speed हमारा कितना था 10 10 लिख दो ठीक है sorry guys जीदा पर 100 100 हमारा train का आया था platform का भी add करना है ठीक है तो इसको add करेंगे 155 by 10 guys इसको solve करने से 15.5 आता है तो यह कितना हो जाएगा 15 and half ठीक है option में देखते है 15 and half दिया है कि नहीं दिया तो guys 15 and half second दिया हो ठीक है next question क्या बोला train takes 5 seconds to pass an electric pole एक train है वो 5 seconds लेता है electric pole को cross करने के ठीक है मतलब time दिया है ठीक है 5 seconds में cross कर रहा है length दिया है क्या if the length of train is 120 meter मतलब train का जो length है वो 120 meter दिया है the train taken by by it to cross a railway platform ठीक है अब बोला है कि वो time कितना लेगा train एक platform को cross करने के लिए जो की 180 meter long ठीक है same है गाइस पहले वाले में किया था speed दिया था भी दूसरे वाले में speed दिया है speed निकलना है पहले वाले में किया था distance नहीं दिया था distance निकालना था इधर इस्टेंस दिया था तो गाइस इधर पे speed का formula में put करना है speed equal to distance by time distance कितना था 120 time कितना दिया था 5 seconds ठीक है इसको काटेंगे था 25 24 meter per second आगया अभी हमको क्या निकालना है time ठीक है तो time equal to distance हमारा distance कितना है 120 और platform का कितना दिया है प्लैटफर्म का दिया है 180 ठीक है और distance हो गया speed कितना है हमारा speed कितना है 24 ओके अभी इसको कि इसको करो solve 300 by 24 तो इसको solve करने से हमारा आता है 12 and a half second ठीक है तो option में देखते है 12 and a half second दिया है कि नहीं तो काइस option में है भी 12 and a half दिया है ठीक है नहीं कोशन किया बोल रहा है आपको तो पता यह opposite direction होता है तो क्या करते हैं तो कोशन में क्या बोल रहा है बोल रहा है एक ट्रेन है 150 मीटर जो कि 10 सेकेंड में एक ट्रेन को क्रॉस कर रहा है जो कि 100 में लॉंग है और वह opposite direction आ रहा है opposite direction से आ रहा है बोला इव the speed of the first train first train का speed दिया है 30 किलोमेटर पर आवर ठीक है देन the speed of the second train तो second train जो होगा उसका speed कितना है तो गाइस सिंपल कोशन है पहले भी इस कर देंगे हमारा answer आ जाएगा चलो देखते हैं किस तरह करते हैं तो काइस हमको क्या है time के formula put कर देना है time equal to distance by speed ठीक है तो time कितना था 10 seconds ठीक है 10 और दोनों का मतब distance मिला के कितना आ रहा था 250 आ रहा है हम लोगा दोनों का distance मिला के ठीक है और एक का speed दी दिया है 30 और दूसरे कम को find करना है तो प्लस X करेंगे क्यों प्लस करेंगे क्योंकि opposite direction है यह आपको अच्छे से पता है और इसको क्या है मीटर पर सेकेंड में convert करेंगे तो इतना आएगा ओके गाइस अब इसको आप सॉल्व करोगे तो कि अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो आपका एंसर आता है 90 माइनस 30 ओके तो यह आएगा 60 तो 60 किलो मीटर पर आवर हमारा स्पीड निकला ठीक है तो आप्षेन में देखते हैं 60 दिया है कि नए तो गाइस ऑप्चन में हमारा 60 किलो मेटर पर आवर दिया हुआ ठीक है सेकेंड को स्ञेक क्या बोला है अग त्रेन इस रूनिंग एड़रेट और 40 किलो मेटर पर आवर एक ट्रेन है जिसका स्पीड 40 तो वह 25 km per hour की speed से जा रहा है कि train उसको और train if the train crosses the man in 48 seconds अगर वह 48 seconds में इसको cross कर रहा है तो length of the train क्या होगा तो बस distance पूछा है मतलब length पूछा है इसको simple ले time की speed में put कर देंगे पूरा और answer हमारा आ जाएगा चलो करके दिखा देता हूं आपको तो गाइस इसको time equal to distance by speed में put करना है time हमारा कितना दिया था 48 seconds में cross कर रहा हमको find क्या करना है distance find करना है same direction है direction है तो इसको क्या करना है हमको speed को minus करना है तो 40 माइनस 25 करेंगे तो कितना आता है हमारा 5 15 ओके अब इसको क्या करना है हमको 15 को हमको क्या करना है convert कर देना है ठीक है km per hour में ठीक है तब गाइस इसको solve करोगे तो हमारा जो distance आएगा वो आएगा 200 मीटर ओके तो option में देखते है 200 मीटर दिया है कि नहीं तो गाइस option में 200 मिनेट दिया हुआ है मीटर दिया हुआ है next question क्या है train traveling 36 km completely cross another train having half having half its length ओके question का मतलब है कि एक train 36 km per hour की speed से जाता है ठीक है और एक वो train को दूसा एक train है जो कि उसका half का length है वो opposite direction में आ रहा है 54 km per hour की speed से उसको 12 second में cross कर रहा है ठीक है मतलब distance नहीं दिया खाली इतना बोला है कि जो पहले train है ठीक है और जो दूसरा train है दूसरा train पहले वाला का half distance उसका ठीक है तो बोल रहा है it passes a platform in one and a half minute ठीक है तो एक platform में उसको वो one and a half minute में cross कर रहा है तो उस platform का length कितना है ठीक है तो गाइस यह थोड़ा लंबा को process वही है उसी तरह करेंगे लेकिन थोड़ा लंबा पड़े आया क्योंकि आपको पहले train का length निकालना पड़ेगा length निकालना पड़ेगा ठीक है लेकिन method होई है ठीक है time का ही formula से निकालेंगे ठीक है दूनों का चलो करके मैं दिखा देता है आपको अच्छा 2x हो गया तो यह x होगा ठीक है बस अब क्या करना है अभी हमको डिस्ट टाइम का formula में put कर देना है तो time कितना दिया था हमारा 12 time 12 है guys distance हमारा कितना है 2x plus x 3x ठीक है अभी speed कितना दिया है दोनों opposite direction में है guys तो 36 और 54 मिलाने से हो जाता है 90 ठीक है अब इसको 5 by 18 ठीक है तो इसको solve करने से हमारा x का value निकल आएगा ठीक है तो x का value कितना आएगा हमारा x मतलब यह x क्या है यह t1 का distance है अभी t2 का distance निकालेंगे तो क्या होगा x यह 2x था तो 2 x एक्वल टू इक्वल टू सॉरी 2 x कितना होगा 100 यह 100 इक्वल टू 200 ठीक है तो हमें दोनों train का distance निकल आया अभी क्या करना है platform का distance निकालना है ठीक है सेम डाल देंगे formula time equal to distance time कितना दिया था गाइस time दिया था 90 90 सॉरी मैं बता रहा वन एंड हाफ मिनट दिया था ठीक है इसको मैंने 90 सेकेंड में convert कर दिया ठीक है अभी distance कितना है अभी पहला train है पहला train का बोला है कि पहला train ने इसको first train सब्सक्राइब यह गलत हो गया यह train 2 होगा यह train 1 होगा ठीक है तो train 1 ने इसको cross किया अभी train 1 platform को cross करेगा तो इसका हम लोग distance लेंगे 200 प्लस x speed कितना आया मेरा 36 दिया हुआ पहले वाले का into 5 उपर 80 ठीक है अभी इसको solve करने से हमारा कितना आता है 900 कर लीजेगा सब्सक्राइब कर ले रहा हुँ ठीक है को कि मुझे पता है करने से मेरा कितना आएगा 700 मीटर सो प्लैटफॉम का कितना है लेंथ 700 मीटर ऑप्शन में देखते हैं दिया की नहीं तो गाइस ऑप्शन में 700 मीटर दिया हुआ ओके नेक्स क्या बोले है टू ट्रेवल ट्रेव इन और डरेक्शन 36 किलों मीटर और 45 कीलो मीटर पार ड्रोट ट्रेन है 36 कि और 45 क्लोमीटर दोनों का मत्भा मतलळों कीस्पीड देदे यह एक तो लेंध कितना है तो guys इसको कैसे करना है simple है guys distance के form में put कर देंगे जो given दिया हुआ हमारा answer आ जाएगा तो guys distance equal to speed into time तो opposite direction में था दोनो तो speed plus होगा तो 81 अब इसको क्या करना है meter per second में change कर देंगे 5 by 18 ठीके अभी time मेरा कितने दिया था 8 तो guys इसको solve करेंगे तो हमारा answer आएगा 180 meter तो option में देखते है 180 meter दिया है कि नहीं तो हमारा option में 180 meter दिया हुआ है okay guys अभी next question क्या बोला है to train each 100 meter long दो train है दोनों का जो length है 100 meter long है ठीक है moving in opposite direction opposite direction में move कर रहे हैं cross each other in 8 second में 8 second में दोनों को cross मतर्य एक दूसरे क्रॉस करते हैं if one is moving twice as fast as the other बोल रहा है कि एक जो है train दूसरे train का twice है मतर्द डबल है ठीक है अगर दूसरा train x है तो पहला train कितना हो जाएगा 2x से जो इसे पहले पहले वाला question में कराया था ना first train ठीक है का distance second train का distance x था तो first का क्या हो गया 2x हो गया half वाला question में जो था अभी पूछा क्या है then the speed of the faster train faster train का speed कितना होगा ओके गाइस चलो करके देखते हैं तो गाइस first train second train ठीक है इसका first train कितना है twice बोला है दूसरे से तो यह x होगे यह 2x होगे अब बस इसको क्या करना है formula में put कर देना है ठीक है तो time हमारा कितना दिया था 8 distance दोनों का 100 100 each बोला था और यह opposite direction में तो यह दोनों 25 से ठीक है तो यह 3x यह 25 और x को solve करोगे तो तुमारा आएगा 25 by 3 मैं इसको काट नहीं रहूंगा इस ठीक है काट हूंगा तो point में जागा फिर बाद में आपको first train का speed निकालना मतलब problem हो जाएगा अब यह fastest train का जो है speed पूचा फास्टेट क्यों नहीं यह 2x है तो बस इसको put कर दो 2x ठीक है इंटू 25 by 3 इसको solve करोगे तो हमारा answer आएगा 750 by 3 अब इसको क्या करना है ठीक है इसको convert भी तो करना है गाइस 18 by 5 ठीक है तो हमारे कितना जाए 60 km per hour option में देखते है 60 km per hour दिया है कि नहीं तो guys option में 60 km per hour दिया है ठीक है next question क्या बोला है two trains are running at 40 km and 30 km per hour respectively in the same direction direction okay दो train है जो 20 or 40 or 20 की speed से जा रहा है स्पीड से जा रहा है स्पीड से जा रहा है fast train completely passes a man ठीक है sitting in the slower train in five seconds बोला है जो fast train है ठीक है कम वो completely passes a man मतलब फास्ट जो ट्रेन ने वह एक आदमी को cross कर रहा है जो कि slow train में बैठा है पांस सेकेंड में ठीक है तो पूछा कि faster train जो है उसका length कितना है तो guys इधर पर कुछ भी mention नहीं किया हुआ है कि first fast train slow train का length जो मतलब हाफ है या double है twice ऐसा कुछ नहीं दिया ठीक है तो हम लोग इधर जो distance लेंग है speed ठीक है time मेरा कितना था time five seconds बोला था distance कुछ नहीं बोला तो x लेंगे ठीक है speed दोनों का speed है तो क्या करेंगे दोनों के speed को अगर ये कि सेम direction में है तो सेम direction में है तो दोनों को minus करेंगे तो 40-20 20 आता है ठीक है अब इसको meter per second में convert करो 5 into 18 ठीक है तो हमारा एक्स का value एच्छा इसको काट दो यह आएगा 10 जा यह 9 जा तो 9 x equal to 25 250 ठीक है तो एक्सा वेल्यू हमारा कितना है 27 7 by 9 meter ओके लॉप्शन में देखते हैं यह दिया कि नहीं तो option हमारा दिया हुआ है अब इन दे question क्या बोल रहा है टूट गूस ट्रेन इस फाइंडर लॉंग मीटर लॉंग ठीक है दो गूस ट्रेन है वह 500 मीटर लॉंग दोनों बराबर है ठीक है रनिंग इन ऑपोजी डिरेक्शन दोनों ऑपोजी डिरेक्शन में आ इन पहले ट्रेक दे स्पीड 45 एं 30 किलोमेटर परावा दोनों का स्पीड भी दे दिया है ठीक है अभी क्या पूछा है ड़ा टाइम टेकन बाइदा स्लोवर टाइम टू पास्ट ड्राइवर ऑफ दा फस्टर ट्रेन बोल रहा है कि टाइम पूछा एकि स्लोवर ट्रेन जो ट्रेन को मतलब किस टाइम पर क्रॉस कर रहा है ठीक है इसम्पल कोशन है इस्टा का कोशन बहुत किया हुआ है तो फॉर्मूला पूट कर देंगे टाइम इकॉल टू डिस्टेंस बाइट स्पीड तो टाइम मेरा दिया है टाइम ही निकालने हमको डिस्टेंस दोनों का 25 अब इसको मीटे पर सेकंड में कनवर्ट करो ठीक है अब इसको सॉल करोगे तो 48 सेकंड आएगा ठीक है तो ऑप्षिन में देखते हैं दिया है कि तो गाइस ऑप्षिन में भी 48 सेकंड दिया हुए ओके नेक्ट कुशन क्या बोला है टू ट्रेंस रणिंग इन ऑपोजिट ड प्लाटफॉम प्लाटफॉम पर खड़ा है 27 सेकंड और 17 सेकंड में क्रॉस कर रहा है और दोनों ट्रेंस एक दूसरे को 23 सेकंड में क्रॉस कर रहा है ठीक है तो पूछा है कि दोनों ट्रेंस का स्पीड का रेशियो कितना है ठीक है तो बहुत सिंपल है गाईस करके दिखात वो y लेके चलेंगे ठीक है और जो distance से train 1 का 27 x लेके चलेंगे और train 2 का जो distance से वो 27 x 27 sorry 17 y लेके चलेंगे अब क्या करेंगे दोनों का अब इसको क्या करेंगे बस time के formula में इसको put कर देंगे ठीक है अभी दोनों train एक दूसरे को 23 second में cross कर रही थी ठीक है distance कितना है 27 x plus 17 y ठीक है और speed कितना है x plus 5 ठीक है अब इसको solve करेंगे तो 23 x plus 23 y equal to 27 x plus 17 y ठीक है तो x x को इदर लेके जाएंगे तो 4 x equal to y y को इदर लेके जाएंगे तो 6 y ठीक है तो x by y equal to 6 by 4 3 by 2 equal to 3 is to 2 option में देखते हैं 3 is to 2 दिया है कि नहीं so option में मेरा 3 is to 2 दिया हुआ है चलो next question की तब बढ़ते हैं क्या बोल रहा है guys बोल रहा है train x speeding with 120 km per hour crosses another train y running in the same direction in 2 minutes ठीक है बोले एक train है जिसका speed 120 km है वो cross कर रहा है एक और train को जो की same direction में आ रहा है ठीक है y ठीक है two minute में cross कर रहा है बोल रहा है कि इस the length of x and y 100 meter and 200 meter दोनों का length दे दिया 100 and 200 ठीक है तो बोल रहा है what is the speed of train y train y का speed कितना होगा ओके तो train x का speed दे दिया है हमको train y का निकालना है ठीक है बस time का form में put करें एंसर आ जाएगा तो guys time equal to distance by speed ठीक है two minute दिया था two minute में cross कर रहा है तो two minute को मैंने second में change कर लिया ठीक है दोनों का speed कितना था sorry distance कितना था 100 और 200 तो 300 और speed कितना है speed एक का दिया है x का 120 ठीक है ठीक है अब यह same direction में है guys तो हम minus x करेंगे ठीक है into 5 by 18 ओके अब इसको solve करेंगे तो हमारा answer आ जाएगा ठीक है तो इसको solve करने से कितना हैगा तो x का value कितना है हमारा one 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 kilometer per hour ओके चलो देखते है option में यह दिया है कि नहीं तो guys option में one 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 kilometer per hour दिया है okay so next question क्या बोला है two trains one from station A to station B दो train है एक क्या करता है station A से B तक जाता है और the other from B to A start simultaneously ठीक है तो दूसरा कब B से A के लिए start करता है बोल रहा है after meeting the train each reach their destination after 9 and 16 hours respectively बोला है दोनों जब एक दूसरे को meet करते हैं उसके बाद वो अपना destination में ठीक है 9 hours और 16 hours में पहुशते हैं तो दोनों का speed का ratio कितना है गाइज इस simple सा question है दो line का answer आएगा ये question का जब भी तुमको इस तरह question time दे देगा और speed का ratio निकालने बोलेगा बस एक formula हमेशा इसको याद कर लो अभी लिखा रहा हूँ very very important question है ठीक है और थोड़ा हटके भी है इस chapter में से question मैं आपको बताता हूँ तो guys सीधा सा ये formula है speed का रिच्छे पुछे तो speed a by speed b ठीक है equal to root over time b by time a time b को कितना time लगा time a को मतलब a को कितना time लगा ठीक है तो time b को कितना लगा था 16 ठीक है और a को लगा था 4 root over अभी इसका root हटाएंगे तो कितना हो जाएगे ये 4 ये 2 ठीक है तो ये कितना हो जाएगा sorry ये 9 है ये हो जाएगा 3 ठीक है तो कितना 4 is to 3 हमारा answer है option में देखते हैं तो guys option में 4 is to 3 दिया हुए ठीक है next question क्या बोल रहा है आप ट्रेन x start from मेरट at 4 p.m. and reaches ghaziyabad at 5 p.m. ठीक है वाइल अनदर ट्रेन y start from ghaziyabad at 4 p.m. and reaches मेरट at 5.30 p.m. ठीक है question का मतलब क्या बोल रहा है एक train x है जो मेरट में मेरट से चार बजे निकलती है और ghaziyabad 5 बजे पहुंसती है दूसरी train है जो ghaziyabad 4 बजे निकलती है और मेरट सारे 5 बजे पहुंसती है तो बोल रहा है that two train will cross each other दोनों कितने time पर एक दूसरे को cross करेंगे ठीक है guys यह question very very important इसका एक formula है यह question को अच्छे से रट डालो इस question के formula को अच्छे से रट डालो क्योंकि इस तरह का question बहुत आता है exam में ठीक है ज्यादत say means में आता है तो मैं आपको बताता हूं किस तरह करते इस पहले मैं समझाता हूं ठीक है यह מरेट है यह train मेरट सोरी यह स्टेशन मेरट है और एक गजियाबाद एक ट्रेन मेरट से चार बज़े निकलती है पांच बज़े पहुंसती है एक ट्रेन गजियाबाद से चार बज़े निकलती है मेरट सारे पांच बज़े पहुंसती है ठीक है फॉर्मूला क्या है फॉर्स स्टार्ट प्लस पर चारविजे स्टार्ट के था है फांच बज़े खतम किया मतर एक घंटब्गा president लिए 5 तरिट्ट फ्लेरीन को पहुंचा माइनस फॉयिस कितने बच में झाल तिकल में शिलिते स्ट kingdom हैँ लिए चार वेड है षुल सैकंद को मिला खितना टाइम लगा अपने डेस्टीनियों पहुंचने के लिए ठीक है गाइस तो इसको कैसे करेंगे फर्स ट्रे फर्स स्टार्ट तो मैं बताई दिया फॉर पीम ठीक है प्यार लिखा प्लस टोटल टाइम कितना लगा फर्स को कवर करने में एक घंटा लगा वन इंटू सेकेंड अर्राइबल कितना था फाइब आफ आजाएगा यह टू एंड हाफ आजाएगा इसको फ्रेक्शन में करोगे तो 3 x 2 x 2 5 x 2 2 2 2 कट जाएगा ठीक है 4 प्लस 3 x 2 x 60 60 लिए करेंगे क्योंकि इसको हमको क्या करना है मिनेट में चेंज करना है ठीक है तो इसको शॉल करेंगे तो 3.36 पीम आजाएगा ओके गाई यह chapter अब एकदम complete हो गया ठीक है अब आप इस chapter को अच्छे से practice किजिए next chapter distance पर ले के आऊँगा बहुत ही जल्दी ठीक है और अगर आपको वीडियो तो आप देख लेते हो guys ठीक है comment भी करते हो कि सर यह वाला chapter कराईए यह compound interest कराईए percentage कराईए guys मैं कराऊँगा धीरे धीरे कराऊँगा मैंने तुमको क्या बोला था कि मैं easy easy chapter पहले complete कराऊँगा ठीक है distance के बाद मैं percentage पर ही आऊँगा guys ठीक है उसके बाद profit and loss, simple interest, compound interest, ratio, fair partnership, average, LCM, SCF, geometry, mensuration, sub, algebra, technometric, height and distance guys सब chapter complete करके data interpretation भी कराऊँगा ठीक है और यह यह तो यह तो basic book है guys यह book खतम करने के बाद मैं राकेश यादव से ठीक है advanced math भी कराऊँगा ठीक है तो guys आप tension मत लो बस आप से मैं इतना ही कहूँगा कि मेरे को support करो subscribe करो लाइक करो कमेंट करो जो problem होता है comment करके वीडियो में डाल दो मैं उसका solution करके आपको दूँना नया वीडियो ठीक है और हाँ गाइस मैं एक दो दिन में एक दो दिन बाद बाद ही करके आपको वीडियो अपलोड करके दूँगा तो आप मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके लिए आपको तो सब्सक्राइब करना बनता है सब्सक्राइब करोगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि मैंने वीडियो डाला है तो गाइज अपने दोस्तों को भी मेरा ये वीडियो मतब शेर करो जो इस बुक को फॉलो कर रहे हैं ठीक है तो बस आपसे यही बोलूँगा कि अच्छे से मुझे सपोर्ट करो सब्सक्राइब करो दोस्तों को वीडियो को शेर कराओ जो लोग इस बुक से प्रैक्टिस कर रहे है जो भी जितने भी चैप्टर भी तर मैंने कराए है गाइज इसको बार-बार रिवाइस करो ठीक है यह बुक बहुत ही ज्यादा हेल्फूल है ठीक है तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ ठीक है डिस्ट्रेंस वाले चैप्टर है जो ठीक है तो तब तक के लिए बाई बाई